तो अगर ये बिल पास होता है पार्लियामेंट में तो सोचिए इससे कितने गरीब बापों के कंधों पे जो बोझ है अपनी बेटी को बिहाने का, वो जो है वो कम हो जाएगा। सौ मेहमान और दस पकवान बिल Lok Sabha में पेश। कांग्रेस एमपी जसबीर सिंह गिल ने पार्लियामेंट में ये बिल जो है वो पेश किया। ये बिल इसलिए पेश किया गया ताकि जो शादी में फ़जूल ख़र्च जो है किया जाता है, जो शादियों में फ़जूल की gifts, pre wedding gifts, card distribution पे जो भी ख़र्चे आते हैं या शादियों में डेकोरेशन पे जो ख़र्च होता है या बड़े बड़े वेडिंग प्लानर्स को जो है बुलाया जाता है और फ़जूल ख़र्ची जो है शादियों में की जाती है, ये एक बेटी के बाप के कंधों पे बोझ होता है। उसे ये बोझ, ये शो ऑफ के लिए, दिखावे के लिए कर्ज़ा लेना पड़ता है, या तो बैंक से लोन लिया जाता है या प्लॉट्स बेचकर या अपनी जायदाद बेचकर जो है अपनी बेटी की शादी जो है धूमधाम से करवाते हैं। लेकिन इसके पीछे क्या रीज़न है, क्या वजूहात है, क्या वो शख्स कैसे वो पूरा कर रहा है और धूमधाम से शादियां कर रहा है, आखिर वो पैसा कहाँ से लाता है? इसके पीछे जसबीर सिंह गिल ने जो है एक शादी में, एक जगह वो शादी में गए और वहाँ पर उन्होंने देखा कि शादी में जो है दो सौ पचासी पकवान पके हुए थे और उनमें से एक सौ बयानवे पकवान जो ट्रेज़ में लगे हुए थे उनको किसी ने हाथ तक नहीं लगाया। तो सोचिए कितना खाना वहाँ पर जो है वो वेस्ट हुआ। ये उनने ख़याल किया। उसके बाद जब उन्होंने बताया कि सबसे पहले इस बिल के बारे में उन्होंने कहा कि ये बिल जो है पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस होना चाहिए और कानून इसके ऊपर जो है वो लागू होना चाहिए। कम से कम सौ मेहमान और दस पकवान जो है वो पकने चाहिए और लड़के या लड़की की तरफ से यानी दूल्हा या दुल्हन के घर से सिर्फ़ और सिर्फ सौ लोग जो है वो मेहमान गेस्ट जो है वो आने चाहिए, उससे ज़्यादा जो है। और गिफ्ट्स की बात अगर की जाए तो पच्चीस सौ रुपये से ज़्यादा महंगा तोहफ़ा जो है वो नहीं देना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें खसूसी मौके पर, यानी शादियां हैं या कोई त्यौहार है, कोई फेस्टिवल है, उस पर जो ख़र्चे किए जाते हैं, यानी फेस्टिवल्स को तो अगर इसलिए हम मनाते हैं कि हम ऊपर वाले को याद करें, उसके और करीब आ सकें, कुछ ऐसे त्यौहार होते हैं। लेकिन लोग क्या करते हैं, उन त्योहारों में भी दिखावा करते हैं, गिफ्ट्स देते हैं, महंगे से महंगे तोहफ़ो तवाइफ़ दिए जाते हैं, एक दूसरे को मिठाइयाँ बांटी जाती हैं, बड़े शो ऑफ किए जाते हैं। इन्होंने ये बिल जो है इसमें ये बताया कि इन चीज़ों को जो है वो रोका जा सके। और साथ ही साथ अगर हम बात करें जो डेकोरेशंस पे या म्यूज़िक बैंड्स पे ख़र्च होता है, आ, उसके बाद फेस्टिवल्स में जो फ़जूल ख़र्चियाँ होती हैं, शादी ब्याह में जो फ़जूल ख़र्चियाँ होती हैं, उनको रोका जा सके। और जैसे फ़ूड, खाना जो है वो वेस्ट होता है, फ़ूड वेस्टेज हो जाती है, खाना जो है वो ज़ाया कर रहे हैं। उसके बाद अगर हम यूनाइटेड नेशंस की बात करें, यूनाइटेड नेशन की ऑर्गेनाइजेशन है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, उनकी सर्वे के मुताबिक जो है वन पॉइंट Nine billion tons of food जो है हर साल पूरे वर्ल्ड में ज़ाया होता है। तो सोचिए कितना ज़्यादा खाना जो है वो वेस्ट हो रहा है। अगर वही खाना गरीबों में बांटा जाए या वही पैसा जो शादियों में एक्स्ट्रा खर्च के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसे किसी गरीब बाप के हाथ दिया जाए जिसे वो बेटी अपनी बेटी को बिहाने में इस्तेमाल कर सकता है, या कोई गरीब है हमारी सोसाइटी में, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं हमारी सोसाइटी में, गरीब लोग हैं जिनके पास खाने के लिए एक वक्त की रोटी नहीं है, अगर हम उस पैसे को उनको दिया जाए खाने में इस्तेमाल, जो फजूल खर्ची में पैसा इस्तेमाल हो रहा है उसे खाने में के इस्तेमाल में जो है वो लाया जाए। बिलियन टन्स का खाना जो है वो वेस्ट हो जाता है, वो वन थर्ड हो गया, एक तिहाई हिस्सा हो गया जो एक प्रोड्यूस किया जाता है ह्यूमन कंजम्पशन के लिए। तो सोचिए कितना खाना जो है वो वेस्ट हो रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें इंडिया की ग्लोबल हंगर इंडेक्स की बात करें, इंडिया का रैंक जो है एक सौ सातवां रैंक रैंक जो है एक सौ इक्कीस कंट्रियों में से जो है एक सौ सातवां रैंक जो है हमारे इंडिया का है। तो खाना ही नहीं वेस्ट हो रहा है, खाने के पीछे जो ज़मीन में मेहनत लगी है, एग्रीकल्चर लग में जो मेहनत लगी है, जो किसान मेहनत करते हैं, या जो उसके पीछे कैपिटल लगी है, जो उसके पीछे लेबर लगी है, सब वेस्ट हो जाता है। इसके साथ ही साथ हमारे इन्वायरमेंट में रिसोर्सेज जो हैं उन्हें जो है एक्सप्लॉइट, उनका एक्सप्लॉयटेशन हो जाता है। तो सोचिए इससे हमारा माहौल कितना ज़्यादा जो है उस पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है, उस पर भी कितना ज़्यादा असर पड़ता है। तो ये बिल जो है वो इसलिए लाया गया है ताकि जो है सोसाइटी में, हमारे समाज में एक बदलाव लाया जाए, जो खाना वेस्ट हो जाता है उसको बचाया जाए, वो पैसा जो फजूल की गिफ्ट्स में, फजूल बाकी शायद प्री वेडिंग गिफ्ट्स डिस्ट्रीब्यूट करने में या बाकी डेकोरेशन या जो भी सामान एक्स्ट्रा चीज़ें जो शादी में की जाती हैं उस फजूल खर्ची से जो बचा जाए और वो पैसा किसी अच्छी जगह पर लगाया जाए जहां लोग जो उससे फ़ायदा उठा सकें। तो अगर ये बिल पास होता है पार्लियामेंट में तो सोचिए इससे कितने गरीब बापों के कंधों पे जो बोझ है अपनी बेटी को बिहाने का, वो जो है वो कम हो जाएगा।